मैं डॉक्टर अनगा खुलकरणी आज औरतों में पेशाब रुक्रुक के होना यूरीन इनकॉंटिनेंस इसके लिए आप हूम रेमेडी क्या है इसके उपर मैं आज बात करूगी मैं एक आयोलवेडिक डॉक्टर हूँ तीस साल से मैं प्रैक्टिस करती हूँ तो इसलिए मैं आपको पका बताना चाहूँगी कि अगर ये इनकॉंटिनेंस इस सिचुएशन से आप गुजर रहे तो कोई घबराना नहीं है पेशाब अगर आपको रुक्रुक के होती है तो बिल्कुल टेंशन मत लेजेगा क्योंकि अगर ये पेशाब रुक्रुक के होती है तो उसका बाद में थोड़ा सा स्मेल आता है और उस स्मेल की वज़े से बदभू की वज़े से आपको सोशल लाइफ बहुत आपका प्रॉब्लेम हो जाती है अगर किसी शादी में जाना है अच्छे कपड़े पहनना है तब ही आपको प्रॉब्लम है और लोगों को अगर दुर्गन ली आती है बदभू आती है तो आपके पास में कोई बैठना भी नहीं जाता ये भी हो सकता है और जैसे ही ये जो यूरीन जो है ये ड्राय हो जाती है नहीं तो ये बार-बार वहां पर गीला हो जाने की वजह से थाईज मतलब आपके जो मांड़िया वोलते हैं जिसको आप थाईज जो है वो थाईज एक दुस्क्रे के उपर घिस घिस के उसके उपर वुल्ड भी हो सकती है जखम हो सकती है और वहां पे फंगल इंफेक्शन भी होता है वाइटिस ऐसा फंगल इंफेक्शन होता है इचिंग होती है जलन होती है तो अगर बार बार आपको पेशा होती है और जब भी आपको कभी कभी बाहर जाना होता है कभी कभी ऐसे हो जाता है बहुत जोर से आती हैं और रुक नहीं पाते हैं आपको बहुत टेंशन आ जाता है तो ऐसी बहुत लोगों को यह होता है अगर यह ओल देज में है तो यह बहुत नार्मल है मेना पॉज में भी होता है ये कभी-कभी शादी होने के बाद लड़कियों को होता है और कभी-कभी जैसे ही मेंस्ट्रेशन चालू होता है तभी उस उमर में भी कभी-कभी लड़कियों को ये हो सकता है इसका कारण सबसे पहला कारण है हर्मोनल इंबैलेंस है दुसरा कारण है मेंटल स्ट्रेस तिसरा कारण है वीकनेस मतलब खाना भी ना अच्छा नहीं खाना विटावेंट डिफिशेंसी और एक मैं आपको कारून जरूर बताऊंगी वो है ठंडी मतलब बारिश के दिनों में वगरे यह ऐसा हो सकता है और है क्योंकि वो ठंडी वहां पे अगर ठंड लगती है बार-번ार तो पीशाव होती है रुक रुक के पीशाव आती है तो उसके लिए मैं आपको बता दूंगी कि आपके कादमेंट जो है वो ड्राइब होने चाहिए दिन में दो-तीन बार आपको बदलने चाहिए चेंज करने चाहिए और एक बात आपके पेट में आपको क्या खाना है मैं आपको बता दूगे देखिए अगर आपको बार-बार पेशाब होती है तो इसका मतलब है मसल विकने से वो पेल्विक के मसल्स भी है और यूरिनरी ब्लैडर के भी मसल्स है तो आजकल बहुत जाना क्या होता है सीजर होता है कोई ऑपरेशन होता है तो उसकी वज़े से भी ये बार-बार जाना चालू हो जाता है तो उसके लिए आपको फ्लैक सीड्स, सीसम सीड्स, अजवाइन, सोप और अमला सुपरी ये पाव-पाचमच पाचो लेने हैं उसको आपको भुनने नहीं है रोस्टों नहीं करने है और इसको आपको चबा-चबा के खाना है इसकी वज़े से आप आपका मसल टोन भी अच्छा रहेगा क्योंकि अगर मसल टोन कम हो जाता है तो वीक निसा आता है मसल में कैल्शियम डिफिशंस से होती है तब यह ऐसे हो सकता है तो अगर आप यह पाचों चिज़े खाते हो दोनों टाइम खाने के बार में तो आपको फरक आता है लेकिन आ सबको विटामिन्स मिनरल्स दोनों भी बहुत अच्छे मिलते हैं और सबसे पहली बात है इसमें जो ऑईल रहता है उसकी वज़े से आपका मसल टोन भी बहुत अच्छी तरह से टिके रहता है और एक बात आपको बताती हूं आपको एक्सरसाइज करना पड़ेगा तो वह जो आपके जहां से आप बात्रूम टॉयलेट करते हो ना वहां के जो मसल्स है वो टाइट पकड़ने है छोड़ने है कभी भी जैसे ही आप बैठे रहो आप ऐसे चार पाच बाच जब भी आपको ध्यान में आता है दो तीम प्यार कर लो छोड़ लो मतलब ऐसे कॉंट्रक् cœur आं वैसे पकड़के रखने सब आपके मसल्स ऐसे जब भी ध्यान में आता है ना तब सबना रहेगा यतना आप करते लीजिये Mental stress बिल्कुल ना रीजिए Mental stress की वज़े से भी ऐसे हो सकता है और एक बात अगर यह ऐसे होता है तो आपको sanitary pads use करने चाहिए क्योंकि अगर आप sanitary pads use करते हो तो आप बाहर जाने के बार अगर leak भी हो जाती है urine तो उससे बदभू नहीं आएगी और wetness की वज़े से आपको infection नहीं होगा इतनी बात आप ध्यान में रख लेना और यह जो urine incontinence है बार बार पेशाब रुक रुपके होना इस यह जो symptom है इससे आप मुक्त हो जाएगा अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगता है तो like